Hello friends, TAKSHSHILLA LAW ACADEMY Aliganj Lucknow में आपका हार्दिक स्वागत है। <clears throat> आज का जो हमारा टॉपिक है वो आगामी bihar PCS-J को ध्यान में रखते हुए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वैसे तो ये सभी एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट है और bihar PCS-J जो मेंस है उसमें पिछली बार ये पाँच नंबर का पूछा गया था। तो टॉपिक है एक्रोनिम्स, यानी कि शॉर्ट फॉर्म्स, एब्रीवेशंस भी कहते हैं इसको। और इसमें हम कवर करेंगे important acronyms A to I, यानी कि लेटर ए से स्टार्ट होने वाले और लेटर आई तक के जितने भी एब्रीवेशंस हैं जो इंपॉर्टेंट हैं वो। तो पहले देखते हैं पिछली बार क्या हुआ था। पिछली बार आया था पाँच नंबर का क्वेश्चन, जिसमें था कि ASEAN, BRICS, C B R I, C S O, E I L, B T I और ओ एन जी सी, इनमें से किन्हीं पाँच के आपको एब्रीवेशंस को फुल फॉर्म लिखना था। ठीक है, तो जिसको आता है उसके पाँच नंबर, जिसको नहीं आता उसके ज़ीरो नंबर। तो ये पाँच नंबर के लिए आपको देखना बनता है। आगे बढ़ने से पहले इस पीपीटी की, इस जो वीडियो है उसकी पीपीटी हमारे TELEGRAM CHANNEL में, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, शेयर कर दी जाएगी। तो आप वहां से जाकर पीपीटी डाउनलोड कर सकते हैं और बार-बार पढ़ सकते हैं। और अगर कोई भी डाउट हो तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन के थ्रू। और एक और आपसे अनुरोध है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो कृपया बेल का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि अगर आप बेल का बटन नहीं दबाते हैं तो वीडियो के जो नोटिफिकेशन हैं वो आपको नहीं मिलेंगे और इम्पोर्टेंट वीडियोस जैसे कि हम ये बना रहे हैं या बाकी सारे वीडियोस जो हमारे इंपॉर्टेंट हैं वो आप मिस कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और ये वीडियो आप अंत तक ध्यान से देखिए। ठीक है, सबसे पहले ए ए आई, ए, ए, ए ए आई अभी इम्पोर्टेंट क्यों है? इसलिए क्योंकि अभी कुछ दिनों पहले एयरपोर्ट्स का ऑक्शन हुआ था, आपको याद होगा। काफ़ी सारे एयरपोर्ट प्राइवेटाइज किए जा रहे हैं। पहले airport authority of India airports का रख रखाव करती थी और उसके बदले में यूसेज चार्जेस लेती थी, पर अभी ज़्यादातर एयरपोर्ट प्राइवेटाइज किए जा रहे हैं। जैसे आपने दिल्ली और बॉम्बे तो देखा ही होगा, इतने शानदार एयरपोर्ट बनाए गए हैं। तो उसी तरह से आपका लखनऊ और बाकी काफ़ी सारे एयरपोर्ट्स को प्राइवेटाइज किया गया है। तो अभी केरला गवर्नमेंट जो एयरपोर्ट है केरला में, उसके अगेंस्ट गए थे हाई कोर्ट में, जिसमें हाई कोर्ट ने उनके खिलाफ एक वर्डिक्ट दिया है। तो इसलिए airport authority of India, A B I P, A B I P है आनंद बाजार पत्रिका न्यूज़। इसके बाद ए सी सी, ए सी सी एक सीमेंट की कंपनी है, associated cement companies. A C S American chemical society, Adidas Adolf Adi Dassler, A H R C Asian human rights commission, A I triple A American institute of aeronautics and astronautics, A M W Asian motors limited, AYUSH, AYUSH important है इस साल, Ayurvedic, yoga, naturopathy, Unani, Siddha and homeopathic. इसके बाद A M C, A M C कहते हैं एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट को भी कहते हैं और अमेरिकन मोटर्स कॉरपोरेशन दोनों को कहते हैं।
फिर पढ़ते हैं आगे, Amul the taste of India, Anand milk union limited, ये तो घर घर की कहानी है। इसके बाद A T N T, A T N T जो है American telephone and telegraph company को कहते हैं। BARC, Bhabha atomic research centre, B B C British broadcasting corporation. अब आप हमें बताइएगा कि हमारे देश के जो ब्रॉडकास्टिंग है उसको क्या कहते हैं। जैसे वहाँ पे बीबीसी है तो हमारे देश की जो ब्रॉडकास्ट करती है रेडियो ट्रांसमिशन सर्विस उसका क्या नाम है, ये मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। इसके बाद आता है B C C I, B C C I board of control of cricket in India, जो कि अभी I P L करा रहा है, Indian Premier League. Indian Premier League B C C I के द्वारा ही कंडक्ट की जा रही है। बी एम डब्ल्यू, सबका सपना, बी एम डब्ल्यू की कार हो अपना। इस बेयर्स मॉर्टन वर्क। इसके बाद बी I F R, यह है board of industrial and financial reconstitution. B I S, bureau of Indian standards, जहां से आपको सारे स्टैंडर्ड्स मिलते हैं कि कोई भी चीज़ इंडिया में किस स्टैंडर्ड की बनेगी वो आपकी बी I S decide करता है। B P O, business process outsourcing, जिसके थ्रू इंडिया में बहुत सारी जॉब्स मिलती हैं अमेरिका की आउटसोर्सिंग जो बी पी ओस चलते हैं उनके थ्रू। फिर आता है B P L, B P L below poverty line, और एक और फॉर्म होती है इसकी ब्रिटिश फिजिकल लेबोरेटरी ग्रुप। तो बी पी एल के दो फॉर्म हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन और ब्रिटिश फिजिकल लेबोरेटरीज ग्रुप। इसके बाद ब्रिक्स पिछली बार आया था, Brazil, Russia, India, China and South Africa. अभी कुछ दिनों पहले इसका कुछ मीटिंग हुई है, बताइए क्या हुआ था कमेंट सेक्शन में। इसके बाद C B S E, central board of secondary education, C B I, central bureau of investigation, और उसके अलावा दूसरा फॉर्म, दूसरी भी एक है इंस्टीट्यूट, उसका नाम है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। इसके बाद सी ई ओ नॉर्मली आता रहता है, chief executive officer, C I D, crime investigation department, C I S F, central industrial security force, CRISIL, CRISIL rating agency है, credit rating information service of India limited, C R P F, central reserve police force. इसके बाद आता है D H L, D H L है डेल्सी हिबेलॉन लिन। इसके बाद आएगा D I G, deputy inspector general.
फिर आता है हमारा डीएलएफ। डीएलएफ है दिल्ली लैंड एंड फाइनेंस, ये एक मशहूर रियल एस्टेट कंपनी है। डीआरडीओ इम्पॉर्टेंट है, defence research and development organisation. कल मैंने आपको वीडियो भी बनाया था इसके ऊपर। डीआरडीओ ने जो बारह टेस्ट किए हैं हमारे देश में सितंबर से अक्टूबर के बीच में, वो आप जाके देख सकते हैं हमारे वीडियोस में, जनरल स्टडीज़ के जो वीडियोस हैं उससे आपको जो बारह टेस्ट हुए हैं लास्ट दो मंथ में, उनके टेक्नोलॉजीज़ के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। फिर है DST, department of science and technology. फिर है DVC, Damodar Damodar valley corporation, इनका एक बांध है यानी कि डैम है, दामोदर वैली कॉरपोरेशन। फिर है DS group, Dharmpal Satyapal group. फिर ERP, enterprises resource planning. ERP क्या होती है कि जैसे कोई ऑर्गेनाइजेशन होता है, जैसे उसकी दस ब्रांचेज हैं तो उसमें ईआरपी सॉल्यूशन लागू कर दिया जाता है, जिसके थ्रू आप हर ब्रांच को ये पता रहता है कि किस ब्रांच में कौन-कौन से रिसोर्सेज पड़े हैं। अदरवाइज़ ऑफलाइन मोड में किसी को नहीं पता रहता है। फिर आया ई पी एफ ओ, इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इस बार जैसे ही कोविड स्टार्ट हुआ था तो कुछ घोषणा ई पी एफ ओ से रिलेटेड की गई थी, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन। इसके बाद आया F B I, F B I federal bureau of investigation, F C I food corporation of India, important है इस बार जितनी भी राहत सामग्री बांटी गई है कोविड के टाइम पे वो एफ सी आई के गोडाउन्स के थ्रू ही सामग्री आई है। जो भी स्टोरेज होता है इंडिया में, प्रोक्योरमेंट होता है वीट का, राइस का, वो एफ सी आई के गोडाउन्स में मैक्सिमम रखा जाता है। फिर आया फीफा, फीफा फुटबॉल के दीवानों के लिए सबको जाना पहचाना नाम, federation international de football association. F M C G, F M C G important क्योंकि एफ एम सी जी कंपनियों की इस बार हो गई थी चांदी जब से आया, जब से आया था कोविड, क्योंकि सिर्फ यही कंपनियां यू आपका जो ओपन थी या डिलीवरी कर रही थी। एफ एम सी जी मतलब fast moving consumer goods, fast moving consumer goods में बिस्किट, ब्रेड, आपका शैम्पू या आटा, ये सब फास्ट मूविंग है क्योंकि ये कंज्यूमर गुड्स हैं जो आप खरीदते हैं और उपभोग करते हैं और फास्टली ये मूव करते हैं। फिर आया F S S A I, food safety and standards authority of India. ये देश में जो भी फूड जैसे रेस्टोरेंट्स हैं उनको एक तरह से ऑथेंटिकेट करती है कि वहाँ पे एफ एस एस ए आई का प्रमाण पत्र होना चाहिए ताकि आपको पता चल सके कि इसकी गुणवत्ता एफ एस एस ए आई के द्वारा प्रमाणित की गई है। गूगल, गूगल तो घर घर का नाम हो गया है अभी। गूगल का मतलब है global organisation of oriented group language of earth, ठीक है। गेल, गेल इम्पॉर्टेंट क्योंकि बी पी सी एल का प्राइवेटाइजेशन होना है तो बी पी सी एल से रिलेटेड, बी पी सी एल का मतलब जितने भी पेट्रोलियम से रिलेटेड कंपनीज हैं उन सबको आपको पता होना चाहिए।
तो GAIL, gas authority of India limited, HP, HP के लैपटॉप्स आते हैं, एचपी के प्रिंटर आते हैं, हैवर्ट पैकेट। इसके बाद हुडको, हुडको इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे देश में मकान बनाने पे सबसे ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, क्योंकि दो फ़ायदे होते हैं मकान बनाने से, एक तो रोज़गार बनता है और लोगों को घर मिलता है। हुडको housing and urban development corporation limited. I B M, I B M international business machine को कहते हैं, और ये वर्ल्ड की जैसे माइक्रोसॉफ्ट है सॉफ्टवेयर में, ऐसे ही आई बी एम जो है ये हार्डवेयर में बेस्ट कंपनी है। <clears throat> फिर है I A T A, international air transport association. इस बार सभी एयर यात्रियों को बहुत तकलीफ़ें हुई हैं, टिकट कैंसिलेशन के पैसे नहीं मिले हैं। तो आई ए टी ए क्या करती है कि जितने भी एयरलाइंस हैं उनकी एसोसिएशन है और उनको प्रोटेक्ट करती है, उसके अलावा उनकी आवाज़ को उठाती है, प्लस रेटिंग देती है एयरलाइंस को। फिर आया I B intelligence bureau, I triple E institute of electrical and electronics engineers. फिर आता है important IFFCO, Indian farmers fertiliser cooperative limited, it is also a cooperative. Amul भी एक कोऑपरेटिव है, इफ्को भी एक कोऑपरेटिव है, ऐसे ही क्रिबको भी एक कोऑपरेटिव है, तो इम्पॉर्टेंट है। इसके बाद चलते हैं I I F L, Indian India Infoline finance limited, कुछ लोग इसको फाइव पैसा के नाम से भी जानते हैं। फिर आता है I P I, international press institute. फिर I L and F S, ये एक कंपनी है जो डूब गई थी पिछले साल, इसमें लगभग एक लाख करोड़ का नुकसान हुआ है सभी बैंकों का, और इसका ये सरकारी कंपनी थी, फिर भी इसमें अनियमितताएं बहुत ज़्यादा पाई गई और मिस्टर उदय कोटक को इसको रिवाइव करने के लिए नियुक्त किया गया था। I L F S, इसका फुल फॉर्म देख लीजिए, infrastructure leasing and financial services. I M A, I M A जाना पहचाना नाम, इंडियन मिलिट्री एकेडमी, जिसकी पास आउट परेड को हम लोग बहुत गर्व से देखते हैं। फिर दूसरा इस साल इम्पोर्टेंट है Indian medical association, I M A सबको पता होना चाहिए। I O C international Olympic committee और I O C L Indian oil corporation limited. फिर आया I P C C, inter integrated professional competence course. फिर आया I R C T C, आपको बुक कराना है रेलवे टिकट तो आपको I R C T C को यूज़ करना पड़ेगा। अगर ऑफलाइन मोड में जा रहे हैं तो आप लाइन में खड़े हो सकते हैं, पर ऑनलाइन मोड के लिए आपको I R C T C के अलावा और कुछ नहीं ऑप्शन है आपके पास। Indian railways catering and tourism corporation. फिर आता है IRDA, इरडा इंश्योरेंस लेना है तो इरडा को पहचानना होगा, क्योंकि यही रेगुलेटरी अथॉरिटी है आपके इंश्योरेंस कंपनी की। आपकी इंश्योरेंस कंपनी परेशान करे तो इरडा में कंप्लेंट ज़रूर करें। IRDA insurance regulatory and development authority, और एक और फुल फॉर्म है दूसरी इंफ्रारेड डाटा एसोसिएशन। पर इसमें इरडा की जो फुल फॉर्म जो हमारे परिप्रेक्ष्य में ज़्यादा उपयोगी है वो है insurance regulatory and development authority. इसके बाद आईएसआई, आईएसआई के तीन फॉर्म होते हैं। एक Indian standard institutes, Indian standards institute, ठीक। दूसरा हुआ inter service intelligence. Inter service intelligence जो है वो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी का नाम है। और तीसरा इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट, ये कैलकाटा में एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट है जो स्टेटिस्टिक्स में बी सेट और बाकी कोर्सेज कराता है। और यहाँ पे अगर आप चले जाते हैं, अगर आप इसको क्वालिफाई कर लेते हैं ट्वेल्थ के बाद, बहुत कम लोगों को पता है, तो आप डेटा एनालिसिस के बड़े अच्छे अच्छे कोर्सेज कर कर सकते हैं, जिसमें आपकी ये मान के चलिए कि लाइफ सेट है, क्योंकि अभी सारा खेल डेटा का है, बिग डेटा और ये सब चीज़ें जो हैं ये डेटा एनालिसिस का ही का कमाल है। फिर आता है ISO, international organisation for standardisation. जैसे हमारे यहाँ आईएसआई है, इंटरनेशनल में आईएसओ है। आपने सुना भी होगा आईएसओ 14000, आईएसओ 9000। तो ये सब क्या था? ये सब था आईएसओ। ये आपके प्रोसेस को स्टैंडर्ड करते हैं। अगर आप झाड़ू भी लगा रहे हैं तो झाड़ू लगाने के प्रोसेस को भी <clears throat> ये स्टैंडर्ड करेंगे और आपके झाड़ू लगाने के प्रोसेस को भी आपको आईएसओ सर्टिफिकेट मिल सकता है। इसके बाद इसरो, हमारी शान, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। फिर आता है IBPS, institute of banking personnel selection, ITI, industrial training institute, फिर है IIT, Indian institute of technology. तो ये था आज का हमारा वीडियो। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। और इसके बाद जो आई के बाद जे टू जेड हैं वो हम लोग कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो आप शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।